हम दर्द है हम दंभी है क्रियेट प्रोजेक्ट पर टेप करना है आपको इस वीडियो को एडिट करने के लिए जो मेटरल दियूज होगा सबीक लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखिए तो एक एक करके डाउनलोड करना वीडियो में सॉंग एड करने के लिए प्लस पर टेप करना मीडिया पर टेप करना वो इस्टेडस सेलेक्ट करने जिसमें से सॉंग एक्स्टेट करना चाहते हूँ वीडियो पे टेप करना थी डॉट पे टेप करना एक्स्ट्रेक्ट डोडियो कर देना बाद में वीडियो को यहां से डिलीट कर देना फोटो एड करने के लिए प्लस पे टेप करना मीडिया पे टेप करना यहां से ले सकते हो इस परिके कि images आप कहां से लोग है वो बताऊंगा आपको movement transform पर जाना third option पर जाना image को zoom in कर सकते हो image की duration को last तक कर देना बेकाना है आपको pinterest application मिलेगी है उसको download कर लेना play store से pinterest application open होने एक बाद ऐसा interface खुलने वाला search bar पर टेप करना है आपको यहां पर tape करना है rose wall paper तो यहां से आपको गापसारा मिल जागा इसके उपर टेप करना है तीडोट पर टेप करना है download image कर देना बेकाना है आपको अपने light motion project के अंदर आ जाना image पर टेप करना effect पर टेप करना add effect के अंदर चले जाना होगा फर्स्ट effect एड करने के लिए आपको इसके उपर में टेप करना है यहां से आपको एक effect मिल गा add is glow तो इस effect को लेना standard setting कर लेना है इसके अंदर कुछ नहीं करना बेकाना है effect पर टेप करना add effect के अंदर चले जाना है यहां से आपको एक और effect मिलागा जिसकी name sets कर लेना है यहां पर light glow standard setting कर देना है देख आना है वीडियो में lyrics टाइप करने के लिए आपको beatmark add कर देना है lyrics के recording lyrics कहां पर start हो रही है कहां पर खतम हो रही है उससी साब से आप लोग song को सुन के beatmark add कर सकते हो lining पर click करना है center में कर देना color पर tape करना है यहां से red color select करना इस पर tape करना है इसको यहां से dark कर देना है font पर tape करना है आपको यहां से big noodle name का font मिलागा description box में उसको add करना है 18 pt पर tape करना है यहां से इसकी size बढ़ा सकते हो 20 pt करके tick कर देना है movement transform पे टेप करना यहां से इसकी position set कर सकते हो layer में effect add करने के लिए layer पे टेप करना effect पे टेप करना edit के अंदर चले जाना आपको movement transform के अंदर चले जाना यह वाला effect लेना name देख लेना इस्टंटर सेटिंग करना open करना scale पे टेप करना 1.45 कर लेना angle पे टेप करना 90 कर देना effect पे टेप करना edit के अंदर चले जाना निचे की site आना इसपे टेप करना आपको text transform वाला effect लेना standard setting करना open कर लेना आपको इसपे टेप करना आपको starting में plus देना आपको end से थोड़ा पेले plus देना आपको start पे टेप करना end में यहां से 100 कर देना इसको निचे की site आना आपको transform पे टेप करना यहां से इसपे टेप कर देना आपको यहां से scale पे टेप करना इसको 9 कर देना निचे की site आना alpha पे टेप करना यहां से इसको minus 1.00 कर लेना आपको निचे के साइट आना इस पे टेप करना है एज इन पे टेप करना है इसको प्लस में 100 कर देना एज आउट पे टेप करना है इसको माइनस में 100 कर देना आपको इस पे टेप करना है यहां से इसको 300 कर देना निचे के साइट आना इसको यहां से ओन कर लेना arrow पर tape करना है निच्चे आना इसको tape करना है याँसे इसको type कर लेना है वीडियो में next lyrics लिखने के लिए आपको beatmark पर आना है plus पर tape करना double A पर tape करना याँसे type कर सकते हो center में कर देना color पर tape करना white color select करना font पर click करना याँसे आपको description box ने यह वाला font में लगा इसको select करना है याँसे इसकी pt पर tape करना है इसको 10 pt कर देना मतलब कि size tick कर देना move and transform के अंदर चले जाना है याँसे इसकी position set कर सकते हो इसके निच्चे इसमें दो effect एड़ करने होंगे effect पर tape करना अधिपेट के इंदर चले जाना के ऐड़ कर देना open कर लेना open कर लेने बाद यहाँसे आपको x इसके इसके इंटर में आजाना center में plus देना है, आपको यहांसे end में plus देना है, यहांसे इसको hundred कर देना आपको starting में आना है, आपको यहांसे starting में plus लगाना है, एक plus इत्दे पे add करना है आपको end पे टैप करना है यहां से इसको 0 कर देना निच्चे के साइट आना इसको टैप करना इसको प्लस में 20 कर देना देख सकते हो कुछ इस टाइप से हो जागा वीडियो में next lyrics लिखने के लिए इन देनों पे टैप करना प्लस पे टैप करना copy to layer कर देना अब एक आना है आपको next beatmark पे टैप करना प्लस पे टैप करना यहां से आगे पेस्ट कर लेना उसके बाद यहां से डबले पे जाके edit करके next lyrics टाइप कर सकते हो वीडियो को save करने के लिए उपर arrow पे टैप करना export कर देना अगर इस वीडियो के editing से आपको कुछ सीखने को मिला है तो वीडियो को like कर सकते हो comment कर सकते हो चैनल को subscribe कर देना मिलते है next वीडियो में तब तक ये लिब आए कर दो